अदानी समूह से जुड़ी आज तीन बड़ी खबरें आई। खबरें दरअसल दो थी और एक बड़ी सूचना आई जो आरटीआई के माध्यम से किसी ने सेबी से पूछा था और सेबी ने उसकी जानकारी दी। लेकिन इससे पहले चलते हैं बाजार की तरफ। शेयर बाजार में लगातार आठ नौ दिन से तेजी देखने को मिल रही थी। आज का सत्र बाजार में गिरावट वाला था। आज सुबह एक समय ऐसा था जब सेंसेक्स में 900 पॉइंट की गिरावट आ गई थी। हालांकि बाजार वहां से रिकवर हुआ और 500 पॉइंट नीचे बंद हुआ। निफ्टी में जो गिरावट थी वो 121 पॉइंट की थी। लेकिन इस गिरावट वाले सत्र में भी अदानी समूह में कुछ तेजी देखने को मिली। 10 में से 7 कंपनियां बढ़त के साथ बंद हुई। आज बाजार में इंडेक्स में गिरावट की जो मेन वजह थी वो थी दरअसल इन्फोसिस। इन्फोसिस बड़ा काउंटर था, हैवी वेट था, इन्फोसिस में गिरावट आई तो सेंसेक्स निफ्टी गिरे। लेकिन ओवरऑल अगर आप बाजार देखें तो उसकी ब्रेथ इतनी खराब नहीं थी, वहां इतनी दिक्कत नहीं थी और इसीलिए शायद अदानी समूह की 10 में से 7 कंपनियां बढ़त के साथ बंद हुई। ACC, Adani enterprises, Adani green, Adani port सब में आधे से एक फीसद की बढ़त थी। अदानी टोटल में सबसे ज़्यादा तेजी थी, करीब साढ़े तीन फीसद से ज़्यादा की। अदानी ट्रांसमिशन भी एक फीसद करीब बढ़ के बंद हुआ। जो गिरावट जहां थी वो थी अदानी विलमेयर, अंबुजा सीमेंट और एनडीटीवी, यहाँ आधे से डेढ़ परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली। अब बात करते हैं खबरों का, तो पहले आपको जानकारी बताते हैं। अदानी समूह से जुड़ी आज तीन खबरें हैं। पहला ये कि शेयर बाजार रेगुलेटर सेबी ने कहा है कि उसे उन लोगों के बारे में कोई जानकारी नहीं है जिन्होंने अदानी एंटरप्राइजेस का FPO खरीदा था। सेबी ने आरटीआई के जवाब में ये जानकारी दी। आरटीआई में सेबी से पूछा गया था कि अदानी एंटरप्राइजेस के FPO किस निवेशक ने कितना पैसा लगाया था। साथ में यह भी पूछा था कि अदानी समूह की तरफ से FPO रद्द करने के बारे में क्या सेबी को कोई जानकारी दी गई थी। अदानी एंटरप्राइजेस ने जनवरी में FPO लॉन्च किया था। दरअसल FPO पूरा सब्सक्राइब भी हो गया था, लेकिन अदानी समूह ने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद जैसे शेयरों में गिरावट आई उससे खुद को पीछे कर लिया और कहा कि भाई निवेशकों को हो रहे घाटे को देखते हुए, उनके हितों की रक्षा को देखते हुए हम इस FPO को रद्द करते हैं। ये थी जानकारी। अब आइए आप पहली बड़ी खबर पर। यह खबर काफी बड़ी है। अदानी समूह के मामले में शेयर बाजार रेगुलेटर सेबी ने जांच में तेजी ला दी है और जांच का जो दायरा था वो बढ़ा दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मार्च की शुरुआत में सेबी को अदानी मामले में जांच का निर्देश दिया था और दो महीने के भीतर जांच रिपोर्ट सौंपने को कहा था। सुप्रीम कोर्ट की डेडलाइन को देखते हुए सेबी ने जांच का दायरा भी बढ़ाया और इसमें तेजी भी ला दी। दायरा कितना बढ़ा, क्या तेजी आई, ये बात करेंगे, लेकिन पहले आपको दूसरी खबर बता दें। सरकार की ओर से एक बयान आया। सरकार की ओर से ऐसा बयान पहली बार आया और ये कहा गया कि अदानी समूह पर कोई भी कार्रवाई करने से पहले हम दोनों रिपोर्ट्स का इंतजार कर रहे हैं और ये कहा गया कि जांच पूरी हो जाएगी, जब रिपोर्ट्स आ जाएंगी तब हम आगे की जांच करेंगे। तो पहले बात आगे की कार्रवाई करेंगे। तो सर पहले बात जो सेबी ने जांच का दायरा बढ़ाया है, दायरा क्या बढ़ाया है, क्या क्या नई चीजें पूछी जा रही हैं?
शुभम, सुप्रीम कोर्ट ने सेबी को एक डेडलाइन दी है, मई के पहले हफ्ते तक सेबी को भी अपनी रिपोर्ट देनी है और सुप्रीम कोर्ट की जांच की रिपोर्ट भी आ जाएगी। अब वो उल्टी गिनती शुरू हो रही है अडानी समूह के जांच और पड़ताल को लेकर, जो आने वाले समय में लगातार और तेज होगी, क्योंकि उस समय निर्धारित होकर करीब आ रहा है। जो संकेत हमें मिल रहे हैं बाजार से, सेबी तीन चार महत्वपूर्ण मामलों की जांच कर रहा है अडानी समूह के मामले में। एक तो वही सबसे ज़्यादा विवादित मामला जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस का मामला है, जिसको लेकर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी। इसके बाद लगातार पिछले तीन चार महीने से तमाम सवाल उठ रहे हैं कि अडानी समूह ने अपने ही समूह के, अपने ही परिवार के लोगों की कंपनियों से क्या अपने स्टॉक मार्केट में, अपने स्टॉक्स में ट्रेड कराया था, शेयर कराया था, इसकी जाँच की जाएगी। सेबी इस मामले में जो भी कहते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है अडानी समूह के स्टॉक के लिए और अडानी समूह के भविष्य के लिए। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि अडानी समूह ने जो सेबी के पास अलग अलग समय की अपनी फाइलिंग्स में जो डिस्क्लोजर्स किए हैं, जो एक कंपनी को भारत में करने पड़ते हैं नियामक व्यवस्था के तहत, जो नंबर्स दिए हैं, जो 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 रिजल्ट्स बताए हैं, जो जानकारी दी है, उस जानकारी की पड़ताल सेबी कर रही है कि क्या वास्तविकता उससे अलग है या वही आंकड़े हैं जो दिए गए हैं, इनके भीतर की वास्तविकता क्या है। को याद होगा कि हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में ऐसी बहुत सारी जानकारियाँ दी जिसमें तमाम कंपनियों के बारे में जो दावे किए गए थे उन दावों पर हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में सवाल उठाया था। तो यह हिस्सा निकलकर बाहर सामने आने के बाद ये स्पष्ट होगा कि अडानी समूह के कामकाज में में क्या चुनौतियां हैं, किस तरीके की अपारदर्शिता और वो आरोप कितने सही थे। सेबी ने इस जांच की प्रक्रिया और रफ्तार तेज कर दी है। याद दिलाते चलें कि सेबी ने आ, की प्रमुख ने अभी हाल में ही सरकार में सरकार आ, संसद की एक समिति के सामने भी ये कहा था कि सेबी अपनी जांच की प्रक्रिया को तेज कर रही है। और तीसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा जहां सेबी की रिपोर्ट और सेबी की तरफ से जानकारी का इंतजार रहेगा वो उन ऑफशोर कंपनियों के बारे में होगी जो विदेश में हैं और जो अडानी समूह के साथ जुड़ी हुई हैं, अडानी समूह का निवेश में, में निवेश करती हैं या अडानी समूह के, के कारोबार का से जुड़ी हुई हैं। इनके बारे में सेबी क्या कहता है ये पता चलेगा। ये तीन बड़े हिस्से हैं जहां से जांच की संभावना आती दिखाई दे रही है।
सर, पहली बार जांच की जांच के बाद कार्रवाई की भी बात कही जा रही है, किस तरीके की जांच या कार्रवाई हो सकती है?
आज इस तरीके की खबरें आई कि सरकार के कंपनी मामलों के मंत्रालय के अधिकारी के, के हवाले से कहा गया कि अडानी समूह पर कार्रवाई से पहले सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट का इंतजार किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट 2 मई के आसपास, मई के पहले हफ्ते में आएगी, लेकिन सरकार को आ, सरकार आ, उन दोनों रिपोर्ट्स का, सेबी और सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के बाद जो इन्वेस्टिगेशन के बाद वो तय करेगी कि इस पर किस तरीके की कार्रवाई की जाए। कार्रवाई का पता नहीं क्योंकि रिपोर्ट में बहुत सारे आयाम हैं जो सामने निकल कर आएंगे, पर कंपनी मामलों का मंत्रालय मंत्रालय की तरफ से आया हुआ ये बयान इस बात की तरफ इशारा करता है कि सरकार भी अपनी तरफ से कुछ कार्रवाई के लिए किसी परिस्थिति में में तैयार हो रही है। आ, लेकिन इसमें सरकार से ज़्यादा महत्वपूर्ण जानना शुभम होगा कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जिस तरीके का आदेश देगा इस पूरे मामले में पारदर्शिता को लेकर, अडानी समूह के कामकाज को लेकर, उसके आधार पर सरकार अपनी कार्रवाई करेगी क्योंकि मामला अदालत के पास है। इस पर हमारी निगाहें रहेंगी।